Hello guys, welcome to Tacit classes English with MONIKA. आज हम पढ़ेंगे Format of Notice। आपके Notice का क्या फॉर्मेट है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। आपके एग्ज़ाम में 4 या 5 मार्क का एक क्वेश्चन आता है जिसमें आपको Notice लिखना होता है, ठीक है। तो उस Notice को लिखने के लिए आपको उस Notice का प्रॉपर फॉर्मेट पता होना चाहिए। अगर आपको उसका फॉर्मेट पता है तो किसी भी टॉपिक पे आपको Notice लिखवाया जाए, आप बड़े आराम से लिख कर आएंगे। तो आज आपको मैं Notice लिखने का फॉर्मेट समझाने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या लिखना है आपको, नेम ऑफ स्कूल या फिर ऑर्गेनाइजेशन। अब Notice किस पर लिखवाया जा रहा है, कहाँ स्कूल में लिखवाया जा रहा है या किसी सोसाइटी में लिखवाया जा रहा है या किसी ऑर्गेनाइजेशन का, तो उसका आपको नाम लिखना है सबसे पहले, है ना। आप कुछ भी हो सकता है आपके, जैसे विवेकानंद स्कूल, स्कूल का नाम है, आप अपने स्कूल का नाम लिखिए और जिस भी सिटी में आप, मेरठ में, दिल्ली में, अलीगढ़ में, जहाँ का भी स्कूल है आप लिख दीजिए कि विवेकानंद, विवेकानंद स्कूल ऑफ अलीगढ़, ऐसे लिख सकते हैं आप, विवेकानंद स्कूल ऑफ मेरठ, ठीक है। अब ऑर्गेनाइजेशन, अब जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, किसी सोसाइटी की है तो सोसाइटी का नाम लिखेंगे आप, ठीक है। उसके बाद आप मोटा-मोटा लिखेंगे Notice कैपिटल लेटर्स में, कि दूर से ही समझ में आ जाए कि आप Notice लिख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद लेफ्ट साइड में आपको क्या लिखना है, डेट। डेट कैसे लिखनी है, सपोज आप लिखिए 2 मार्च 2021, इस तरीके से आपको डेट लिखनी है, ठीक है। 2.3.2021 ऐसे नहीं लिखना, क्या लिखना है, 2 मार्च 2021, इस तरीके से आपको डेट लिखनी है। ये हो गया लेफ्ट साइड में। अब इधर राइट साइड में आएंगे तो द पीपल या क्लासेस इज मींट फॉर, ये किन लोगों के लिए लिखा जा रहा है, या फिर कि-, स्कूल की बात हो रही है तो किस क्लास के बच्चों के लिए, नाइन टू ट्वेल्थ या फिर एट्थ टू ट्वेल्थ, ये आपको हमें यहाँ पर राइट साइड में ऊपर ही लिख देना होगा, ठीक है। उसके बाद देखेंगे टॉपिक या टाइटल, कि इसका टॉपिक क्या है, क्यों लिखा जा रहा है ये। Suppose inter house quiz competition होने वाला है आपके स्कूल में, उसके लिए लिखा जा रहा है, तो यहाँ पर आप टॉपिक लिखेंगे इंटर हाउस क्विज कंपटीशन, ठीक है। फिर उसके बाद बारी आती है कंटेंट की। ओके, अब कंटेंट में आप क्या लिखेंगे, आज जैसे मैंने अभी बात करी इंटर हाउस क्विज कंपटीशन की, तो आप क्या लिखेंगे उसमें, an inter house quiz is being organised on Fifteen March twenty twenty one in the school auditorium. अब आपने बता दिया कि आपका जो क्विज़ होने वाली है वो कब होने वाली है, फिफ्टीन मार्च को होने वाली है। और आप Notice कब लगा रहे हैं, ऊपर हमने डेट क्या बताई थी, टू मार्च की, तो ठीक है, है दस बारह दिन का समय, ठीक है। ये आप ध्यान रख लीजिएगा डेट डालते समय कि इतना टाइम होना चाहिए, ठीक है। अब आपने बता दिया कि आपकी क्विज़ हो रही है, कब हो रही है और कहाँ हो रही है, ऑडिटोरियम में हो रही है, स्कूल के ऑडिटोरियम में आपने बताया। उसके बाद आप लिख सकते हैं टाइमिंग उसकी, from eight A M to eleven A M timing हो गई। For classes nine to twelfth, वहाँ पर नाइन्थ और नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इसलिए आपने बता दिया। ओके, आप थोड़ा सा क्विज़ के बारे में बताएंगे कि क्विज़ होगी कैसे, ठीक है। तो आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं this general knowledge quiz will comprise three rounds, rapid fire, visual and buzzer round. ये आपने तीन राउंड्स बता दिए। अब हाउसेस की बात है तो थोड़ा सा और लिख सकते हैं इसमें, each house team will have three members. Okay, हमने लिमिटेशन बता दी कि हर हाउस से तीन तीन मेंबर्स आएंगे। अब क्लोजिंग सेंटेंस क्या होगा, हमको क्या बताना होगा, हमें ये बताना होगा कि houses captain should be submit the name of the team by the, अब कब तक आ जानी चाहिए, अब आपने डेट अपनी क्या रखी थी उस डेट के हिसाब से आप डेट यहाँ पर बताएंगे। आपने कंपटीशन बताया है फिफ्टीन मार्च का, ठीक है, तो आपको कब तक चाहिए, आपको नाम मिल जाने चाहिए एट मार्च तक, ठीक है। तो आप फिर क्या लिखेंगे क्लोजिंग सेंटेंस में डेट कि house captain should submit the names of the team by eighth March twenty twenty one to their respective house incharge, ठीक है। ये आपका कंटेंट हो गया। अब उसके बाद सिग्नेचर ऑफ इशूइंग अथॉरिटी, अब जो भी अथॉरिटी इस Notice को इशू कर रही है उसके सिग्नेचर आएंगे वहाँ पे, और फिर नाम आएगा नीचे, ठीक है। नाम आएगा, किसका नाम आएगा, जिसने ये Notice लिखवाया है उसका नाम आ जाएगा, ठीक है। और फिर लास्ट में क्या आएगा, designation of the issuing authority. और डेजिग्नेशन मतलब वो जो ये भी एक्टिविटी जो करवा रहा है उस इंचार्ज का नाम आएगा, वो है किस हैसियत से करवा रहा है, वो हेड बॉय है, हेड गर्ल है, या उसकी क्या पोस्ट है वहाँ पर, ठीक है। तो लास्ट में ये लिखेंगे। ओके, अब ये सब होने के बाद आपको क्या करना है, एक पेंसिल लेनी है और पेंसिल से एक बॉक्स बना देना है। ये जो Notice है आप, इसको आप एक बॉक्स में बंद करके आएंगे। देखो बच्चों, आपने जो कंटेंट लिखा है उसके तो नंबर आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में आपने प्रॉपर फॉर्मेट उसका यूज़ किया है या नहीं किया है, प्रॉपर फॉर्मेट लिखा है कि नहीं लिखा है, उसके भी नंबर है। ये बॉक्स बना के आएंगे, आपको इसके भी नंबर मिलेंगे। ठीक है, तो आपको चाहिए कि आप अच्छे से इस फॉर्मेट को समझ लें। और मैं समझती हूँ कि आपको ये फॉर्मेट अब अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Notice का फॉर्मेट होता क्या है। I hope बच्चों आपको ये अच्छे से समझ में आ गया है कि Notice कैसे लिखा जाता है। ये फॉर्मेट आपको Notice का अच्छे से समझ में आ गया है और आपको ये फॉर्मेट अच्छे से समझ में आ गया है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। Thank you for watching.